नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। आज मैं आपके सामने UP ASI के लिए खासकर क्योंकि आपके एग्ज़ाम डेट जो है घोषित कर दिए गए हैं, जो चार और पाँच तारीख को टीम के द्वारा बताया गया था, उसी दिन आपके एएसआई एग्ज़ाम प्रस्तावित हैं। तो आप लोगों के ये लास्ट के पंद्रह दिन कैसे पढ़ना है वो टीम के द्वारा हर एक सब्जेक्ट को बताया जाएगा कि किस पे आप ज़्यादा पंद्रह दिन में किस टॉपिक पर जो सिलेबस आपका दिया गया है किस टॉपिक पर आपको पढ़ना है, ताकि आपके इस पंद्रह दिन के मेहनत में वो वो टॉपिक के मैक्सिमम क्वेश्चन आप फंसा सको एग्जाम में। अभी जो देखा जा रहा है एसआई का एग्ज़ाम चल रहा है और एसआई का एग्ज़ाम जो है, जैसे यहाँ पे रणनीति आलोक सर के द्वारा आपको बताई गई थी कि कैसे जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग आपका पेपर बनेगा। मैथ्स वाले में रीजनिंग पूछ रहा है क्योंकि मैथ्स के सिलेबस में रीजनिंग का पोर्शन है, वैसे ही हूबहू एनएसआईटी पेपर बना रहा है और उसी की एनालिसिस हम आपके सामने टीम वाइज जो भी आपके टीचर्स हैं वो लेके आएंगे अपने अपने सब्जेक्ट के, आपको बताएंगे कि हर सब्जेक्ट में, चाहे वो COMPUTER है, चाहे मैथ्स है, चाहे रीजनिंग है, कि किस पोर्शन को एनएससीआईटी जो है पकड़ रहा है और कैसे वहाँ से बल्क में क्वेश्चन वो उठा रहा है। ठीक है, तो उसी सिलसिले में मैं आज आपके सामने COMPUTER की रणनीति लेकर आया हूं कि ये लास्ट के पंद्रह दिन में आप COMPUTER को कैसे पढ़ें, कहां से पढ़ें, कैसे प्रैक्टिस करें, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल मैक्सिमम बच्चों के साथ COMPUTER से लेकर है, क्योंकि इसका कोई भी कंटेंट आपको मार्केट में नहीं है जो इसके अकॉर्डिंग जो सिलेबस है ना एएसआई का, उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाए कि आप मार्केट से उठाकर वो वो टॉपिक पढ़ लो। उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगा। अगर आपने कहीं से कोई भी कंटेंट पढ़ा है तो क्या वो उचित कंटेंट है आपके एग्जाम के लिए, क्या नहीं है, तो वो बच्चे जो कहीं से जुड़े हैं, ठीक है, और जो हमारे बच्चे हैं जो हमसे जुड़े हैं वो भी इसको बहुत ध्यान से देखें लास्ट तक वीडियो को, और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं यही कहूँगा कि आप अब कोई भी नया चीज़ पढ़ने की कोशिश न करिए, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो। जितना पढ़ चुके हैं उसमें से फिल्टर करिए कि कहाँ से क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। ठीक है, तो आज मैं सिर्फ COMPUTER के बारे में बात करूंगा। पहले सिलेबस दिखाऊंगा आपको, सिलेबस क्या है, साथ ही साथ मैं प्रीवियस ईयर जो दो हज़ार सोलह की वैकेंसी सत्रह में हुआ था उसमें COMPUTER के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उस पर डिस्कस करूंगा, और सेम सिलेबस पर ए एस आपका COMPUTER ऑपरेटर जो पुलिस बोर्ड द्वारा हुआ था वो भी एनएससीआईटी ने कराया था, वो और एएसआई का एग्जाम भी एनएससीआईटी ने कराया था, और इस समय फिर से एनएसआईटी ही एग्जाम करा रही है। तो हमें उन सभी के एनालिसिस से पता चलेगा कि हमें कहाँ फोकस करना है। रही बात COMPUTER ऑपरेटर की पेपर देखने की, तो वहाँ अस्सी क्वेश्चन से ऊपर आपके COMPUTER के क्वेश्चन होते हैं, लेकिन यहाँ बात किया जाए तो सिर्फ हमारे पास पच्चीस क्वेश्चन ही रहेंगे, तो हमें उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बनानी है। तो पहले सिलेबस पर डिस्कस कर लेते हैं कि आपका सिलेबस क्या है। आप लोगों ने तैयारी तो कर ही लिया होगा, जो हमारे बच्चे उनको मैक्सिमम हमने पढ़ा दिया, मैं ही COMPUTER पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो उसमें जितना आपको आवश्यक था, क्योंकि आपका जो सिलेबस है हूबहू कॉपी पेस्ट कर दिया गया है ओ लेवल के सिलेबस से, तो सिलेबस आपका डेढ़ साल का है, लेकिन आपको समझना है, आपको एक प्रॉपर टीचर कोई मिले जो आपको गाइड कर सके कि ये ये चीज़ें पढ़ने में तो हमें डेढ़ दो साल लग जाएगा, लेकिन इससे क्या बेनिफिशियल है, क्या हमारे एग्जाम में आ सकता है, उसको हमें पढ़ना है। तो वो चीज़ें कौन बताएगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पर आया हूँ। लास्ट के पंद्रह दिन में भी अगर आप लोग जान जाते हो कि क्या पढ़ना है, ठीक है, तभी भी आप अच्छे क्वेश्चन कर लोगे। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि अगर पच्चीस क्वेश्चन है तो आप बाईस, बीस प्लस बीस से प्लस ही करोगे किसी भी कीमत पे, ठीक है। हर एग्जाम में आपके चार पांच क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो थोड़ा घुमाऊ होते हैं, हर पार्ट में देखा जाए तो। मैं ये कह सकता हूं कि आप उन उन टॉपिक पर अगर अच्छे से आपकी पकड़ बन गई है तो आप बीस क्वेश्चन से ऊपर कर सकते हो। जैसे बात करें सबसे पहले कि आपका या बेसिक COMPUTER के बारे में, बेसिक जो आपका आता है यहाँ से क्या क्वेश्चंस बनते हैं आपके सिलेबस में दिया गया। अब बेसिक COMPUTER फंडामेंटल की बात करें तो इसी में आपका सब कुछ सिलेबस कवर हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी आपको इतने टॉपिक दिए गए हैं तो वो ध्यान रखना कि आपको किस पे ज़्यादा फोकस होना है। जैसे हिस्ट्री एंड फ्यूचर COMPUTER पे, हिस्ट्री और उसके फ्यूचर पे COMPUTER के, तो यहाँ हम जनरेशन की बात करते हैं, मैंने आपको पढ़ाया भी है। इतिहास में चले जाएंगे हिस्ट्री के कि कौन पहला गणना यंत्र था, ये भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में ही पूछा है। और एनिएक के बारे में COMPUTER पूछा है, जनरेशन से पूछ सकता है, जो आपके पांचों जनरेशन है किसमें क्या यूज होता है उसके सिस्टम के बारे में पूछ सकता है। तो इन सब चीज़ों से क्वेश्चन आपसे उठा सकता है, इस पर ध्यान रखना है आपको। लेकिन क्वेश्चन कितना आएगा यहाँ से, एक से दो क्वेश्चन आपके बनेंगे। कितने बनेंगे? एक से दो क्वेश्चन बनेंगे। और छोटा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, बहुत ज़्यादा समय नहीं ले जाएगा और टफ नहीं है, आसान है ये। आप सभी लोग जो पढ़े होंगे ये जरूर पढ़े होंगे, जनरेशन एटलीस्ट तो पढ़े होंगे। हो सकता है हिस्ट्री आप लोग नहीं पढ़े हों, लेकिन जनरेशन जरूर पढ़े होंगे। तो वहां से एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन आपके इतिहास से आएगा, तो दो क्वेश्चन मान के चलिए ये फिक्स है। अभी हम इसकी बात नहीं करेंगे बेसिक फंडामेंटल की, क्योंकि बेसिक फंडामेंटल में सब कुछ आ जाता है, ठीक है, सब कुछ आ जाता है आपका। एल्गोरिथम, फ्लो चार्ट और नंबर सिस्टम की बात करते हैं। एल्गोरिथम नंबर सिस्टम से आपसे कोई क्वेश्चन पिछले बार नहीं पूछा था, तो इसका मतलब हम ये नहीं कह सकते हैं कि नंबर सिस्टम से नहीं पूछेगा। नंबर सिस्टम एक ऐसा टॉपिक है जो किसी भी एग्जाम में COMPUTER से पूछा जाता है, जैसे बाइनरी में कन्वर्जन, हेक्साडेसिमल में कन्वर्जन, ठीक है, ऐसे आपके एडिशन पूछ सकता है या वंस कॉम्प्लीमेंट, टूस कॉम्प्लीमेंट ये पूछ सकता है। ये सब मैंने अपने लेक्चर में पढ़ाया हुआ है। और उसके लिए मैंने क्या किया कि जो बच्चे लास्ट मोमेंट में तैयारी करना चाहते हैं अकॉर्डिंग टू the syllabus, तो मैंने क्या किया, स्पेशली एक स्पेशल बैच बना दिया है जिसमें COMPUTER और MANSIK ABHIRUCHI जो कहीं नहीं मिलता है वो आपको Pariksha Plus के ऐप पर मिल जाएगा, जिसे आप उस पर पूरे नोट्स मिल जाएंगे और पूरे वीडियो क्लास मिल जाएंगे, तो आप कवर कर सकते हो। जो चीज़ें आपको कहीं पढ़ने को नहीं मिली हो वो चीज़ें यहाँ से देख सकते हो लास्ट टाइम में, ताकि आपके दो तीन क्वेश्चन और अच्छे हो जाएं। बाकी तो आपने जो तैयारी जहाँ से भी किया हो बहुत बढ़िया, जिसको भी फॉलो किया है बाकी टॉपिक के लिए वो सही, आप उसी को पढ़िए। लेकिन जो टॉपिक आपको नहीं मिले वो आसान आसान से वो मेरे एंड पे डाले गए हैं, अगर आपको उचित लगे तो आप उसको वहां से देख सकते हो। Operating system basic of Windows से बात करें तो यहां से आपके एक से दो क्वेश्चन बने थे, यहां से आपके दो क्वेश्चन बने थे, और दो क्वेश्चन में एक एल्गोरिथम का था, एक फ्लो चार्ट का था, ठीक है, एक एल्गोरिथम का था, एक फ्लो चार्ट। तो यहां से भी क्वेश्चन बनने के चांस है कि आपके बने, हो सकता है नंबर सिस्टम से आ जाए, एक फ्लो चार्ट या एल्गोरिथम से आ जाए। तो दो क्वेश्चन आपके यहां से बनना तय है। उसके बाद से देखो ये पार्ट सबसे आसान होता है, जितना आप पढ़ते हो ना पूरे COMPUTER में, चाहे आपको वैसे भी कई चीजें की नॉलेज होती है, तो एब्रीविएशन, फुल फॉर्म, लेकिन कंफ्यूजन बहुत होता है। क्या होता है? कंफ्यूजन बहुत होता है। तो कंफ्यूजन को हटाने के लिए लास्ट में आपको हमारे एंड से पूरा एक फुल फॉर्म की पी डी एफ दी गई है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको रट मारना, एक बार देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर फुल फॉर्म की बात करें तो यहां आपसे दो क्वेश्चन फुल फॉर्म से आएगा, एक से दो क्वेश्चन आना ही आना है। अब वो एक से दो क्वेश्चन फुल फॉर्म का किसी भी चैप्टर से रिलेटेड हो सकता है। ये COMPUTER एब्रीविएशन बोल दिया, वो किसी भी चैप्टर से रिलेटेड हो सकता है, जनरली नहीं हो सकता है, ठीक है। तो वो हो सकता है नेटवर्क से रिलेटेड हो, मान लो प्रोटोकॉल है, ठीक है, मान लो टी सी पी है उसका फुल फॉर्म पूछ दिया, एस एन एम पी है उसका फुल फॉर्म पूछ दिया, H T T P protocol है उसका फुल फॉर्म पूछ दिया, तो वो किसके अंतर्गत आएगा? इसी के अंतर्गत आएगा। तो वो दो क्वेश्चन आप मान सकते हो कि आपका यहां से आना है, वो पूरे चैप्टर से हो जाएगा एक तरह से। तो हम ये नहीं कह सकते हैं ये COMPUTER एब्रीविएशन है, चाहे इससे नहीं क्वेश्चन पूछा। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की बात करें तो यहां से ओवरऑल ये बात ऑफिस की बात हो गई, और यहां पर एक सॉफ्टवेयर है आपका बेसिक सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर। ये सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर फैसिलिटी जो है ये कुछ नहीं है। सॉफ्टवेयर की जब बात किया जाए तो उसमें आपका एम एस ऑफिस भी आ जाएगा, उसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम भी आ जाएगा, जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हुए हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर हुए हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हुए, सब आ जाएंगे, ठीक है। वायरस वाले जितने भी पार्ट होते हैं वो भी एक सॉफ्टवेयर ही होता है, वो भी आ जाएगा। हार्डवेयर की बात करें तो जो बेसिक फंडामेंटल ऑफ COMPUTER में आप हार्डवेयर पढ़ोगे, ठीक है। सो उसके बाद से जैसे माउस हुआ, कीबोर्ड हुआ, पेन ड्राइव हुआ, ये सब मेमोरी हुआ, ये सब चीज़ें क्या हैं, हार्डवेयर है। तो इन सब चीज़ों की बात हम कंप्यूटर फंडामेंटल में भी करते हैं और यहाँ पर भी करेंगे, ठीक है। और डिवाइसेस हुई जो आपके optical, O C M R, O M R, M I C R, ये सब डिवाइसेस के बारे में जो आप पढ़ते हो वो सब चीज़ें यहाँ पे कवर होती हैं, ठीक है। तो बेसिक मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि आप क्या क्या टॉपिक अच्छे से पढ़ोगे कि ताकि आपका कवर हो जाए अच्छा खासा। शॉर्टकट की बात करें तो जब आप एम एस ऑफिस पढ़ोगे ना तो मैक्सिमम शॉर्टकट की आपके वहीं से कवर हो जाएंगे। तो मैं बोलता हूं कि जो सॉफ्टवेयर वाला पार्ट है जिसमें सब कुछ आता है, मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाया भी नहीं, मैंने आपको जो सिलेबस है ना उसको कंबाइन करके पढ़ाया। जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, इसको सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ही पढ़ाया हूं। तो सॉफ्टवेयर से आपके चार क्वेश्चन आने तय हैं। अब उसमें क्या क्या हो सकता है, एक्सेल से, ठीक है, पावर पॉइंट से और वर्ड से, ये तो मेन है, ठीक है। उसके बाद से ऑपरेटिंग सिस्टम से, ठीक, ये ध्यान रखो। बाकी चांसेस हैं वायरस वायरस से कोई क्वेश्चन पूछ दे, यहां से चांसेस हैं। तो चार क्वेश्चन आपके तय हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम, वर्ड, पी पी टी और एक्सेल से आपके क्वेश्चन बनेंगे। अब बेसिक इंटरनेट यूज किससे, इंटरनेट से और आपके नेटवर्किंग से, ये जो चीजें मैं कंबाइन कर रहा हूं यहां पर, जो कंप्यूटर नेटवर्किंग होती है यहां से, और कहें बात तो यहीं पे आपका कंप्यूटर का एब्रीवेशन, एब्रीवेशन से, इन सभी को लेकर हम कहें तो सात क्वेश्चन आपके बनेंगे। कितने? सात क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। सात क्वेश्चन इंटरनेट, नेटवर्किंग, एब्रीवेशन मतलब फुल फॉर्म। अब जैसे आ गया टी सी पी का फुल फॉर्म, तो टी सी पी का एक प्रोटोकॉल है ना, लेकिन वो एब्रीवेशन में भी आएगा और नेटवर्किंग में भी आएगा और इंटरनेट में भी आएगा, तो वो कुल मिला के हम कह सकते हैं। इंटरनेट से पूछ दे कि इंटरनेट का आविष्कार, उसकी हिस्ट्री पूछ दे, जैसे अर्पानेट है, अर्पानेट का फुल फॉर्म ही पूछ दिया तो अर्पानेट इंटरनेट में भी आएगा और एब्रीवेशन में भी आएगा। तो ये इन तीनों चीज से मिलाकर आप इन इस टॉपिक पे जरूर फोकस होना। जितना मैंने इंटरनेट पढ़ाया आपको, नेटवर्किंग पढ़ाया है और एब्रीवेशन की तो पी डी एफ रटे हो, और चाहे मैंने जो चैप्टर में पढ़ाते वक्त आपको एब्रीवेशंस बताए हैं उसको आप ध्यान रखोगे तो आपके क्वेश्चंस आसानी से हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यहां से सात क्वेश्चन आपके बने थे और यहीं से, क्योंकि जनरल आपको कंप्यूटर तो पूछेगा नहीं, थोड़ा सा भी सिलेबस क्योंकि अच्छा खासा बनाया है तो थोड़ा सा सोचता है कि बच्चे अच्छा चीजें पढ़ के आए, तो वो कहां पे फंसाने की कोशिश करेगा, इंटरनेट और नेटवर्किंग में। बाकी तो वो जानता है कि आपको हर चीजें कहीं ना कहीं से मिल जाएंगी, कि आप कंप्यूटर के बारे में पढ़ लोगे, हार्डवेयर क्या है उसके बारे में पढ़ लोगे, रैम रोम मेमोरी वेमोरी सब कुछ आप पढ़ लोगे।
हर जगह ये ये नोट्स मिलते हैं, ये बैंकिंग में भी होते हैं। लेकिन नेटवर्क की बात करें, कंप्यूटर नेटवर्किंग की बात करें, तो ये आपको बहुत जगह सिलेबस में, चाहे बहुत से नोट्स में, चाहे किताबों में नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो वहां आपको ये फंसाने की कोशिश करता है। इसी में कई प्रकार के आपके क्वेश्चन आ जाते हैं। मान लो पोर्ट नंबर आ गया, तो पोर्ट नंबर भी क्या है आपके, कि इसका एच टी टी पी का पोर्ट नंबर क्या होता है, तो वो एक प्रोटोकॉल है, उसका पर्टिकुलर पोर्ट नंबर है। ये मैंने पूरा पोर्ट नंबर आपके नोट्स में दे रखा है, तो ये सब पूछेगा आपसे। कोई पोर्ट दे दिया, ठीक है, मान लो ये पोर्ट दे दिया, कोई भी यू एस बी पोर्ट दे दिया, चाहे सीरियल पोर्ट दे दिया, कुछ भी दे दिया, तो आपको पहचानने के लिए बोलेगा ये कौन सा पोर्ट है, ठीक है। तो आप जब हार्डवेयर, ये किस में आ जाएगा, हार्डवेयर में, हार्डवेयर में भी आएगा, नेटवर्किंग में भी आएगा। आप जानते रहोगे ना कि ये सीरियल पोर्ट होता है, ये पैरेलल पोर्ट होता है, ये यू एस बी पोर्ट होता है, ये साइन यू एस बी का है, ये ब्लूटूथ का साइन है। तो ये सब जनरल चीजें आपसे पूछेगा, बहुत डीप क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। तो यहां से सात क्वेश्चन आपके बनेंगे। अब बात कर लें और कौन सा मैक्सिमम पार्ट है जहां से आपके क्वेश्चन बनेगा। बनेगा आपका मेमोरी से, किसी मेमोरी से, और मेमोरी भी बोल सकते हो उसको, स्टोरेज डिवाइस बोल सकते हो। ये सब किसके पार्ट है भाई, मेमोरी और storage, basic fundamental of computer, ये किसके पार्ट है, बेसिक फंडामेंटल। तो इससे चार क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन आपके यहां पर बनेगा। तो इसको भी आपको रैम हुआ, रोम हुआ, पी रोम, ई पी रोम, इन सब के बारे में, रैम कितने प्रकार के होते हैं, उससे जितने भी क्वेश्चन होते हैं मैंने आपसे करा रखा है। बेसिक फंडामेंटल के मैंने क्वेश्चंस करा रखा है, तीन सौ क्वेश्चंस हैं बेसिक फंडामेंटल में। उसमें सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर और आपके ऑपरेटिंग वो भी हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम्स के भी क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर के भी हैं। सिर्फ बचा है तो नेटवर्किंग वाला पार्ट बचा है। तो तीन से चार क्वेश्चन आपके, उसके भी पी डी एफ आपके जो कोर्स है उसमें लगा हुआ है, तीन से चार क्वेश्चन आपके यहां से मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद से हम बात करें तो बेसिक एच टी एम एल, देखो आपका जो ये दिया ना, पहले सिलेबस पे देख लें, तो मैंने नेटवर्किंग आपको बता दिया, A W W web browser, I T tool business, ये जो दिया I T tool and business system, बच्चे कई इससे कंफ्यूज होते हैं, सर आपने ये पढ़ाया नहीं। ये यार ये ओ लेवल का एक टॉपिक है, और इसमें जब जाओगे ना तो ओ लेवल में, तो इसमें जानते हो क्या मिलता है, मिलता है computer organisation, computer organisation, operating system, यही सब मिलता है। जितने हार्डवेयर हैं, जितने सॉफ्टवेयर हैं, उसी को I T tools and business system बोलते हैं। ये बस कॉपी पेस्ट किया गया सिलेबस है। तो ये ध्यान लो, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन जो हुआ वो बेसिक फंडामेंटल में आ जाएगा, जहां मैंने आपको बताया था सी पी यू के पार्ट होते हैं, कंट्रोल यूनिट होता है, ए एल यू होता है, तो यहां से क्वेश्चन बनते हैं, तो वो आपके एक दो क्वेश्चन वहां से बनेंगे।
ये introduction of multimedia general question इससे आता है, ऐसा कुछ नहीं, डीप क्वेश्चंस कुछ नहीं आता। वेब डिजाइन की बात करें तो इसमें एच टी एम एल आपसे पूछ लेता है, क्योंकि वेब पेजेस आपके एच टी एम एल से बने होते हैं। और एच टी एम एल में क्या पूछता है, खासकर टैग पूछता है कि कौन सा टैग किसके लिए है, close tag, H T M L का स्टार्टिंग कहां से होता है, ये सब पूछता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दिया है, ये देखो कंप्यूटर कम्युनिकेशन, इंटरनेट और नेटवर्किंग, ये सब एक ही है, मैंने एक ही जैसे पढ़ाया है, यहाँ पे अलग कर दिया, कम्युनिकेशन अलग किया है, इंटरनेट यूजेज अलग किया है। तो ये सिर्फ एक तरह से भयंकर सिलेबस आपको दिया गया है, बाकी उस पर आपको नहीं जाना है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के पिछले में कोई क्वेश्चन नहीं आया था, लेकिन कंप्यूटर ऑपरेटर की बात करें तो वहां पे दोस्त आपका तीन से चार प्रश्न पूछे गए थे, तीन से चार प्रश्न पूछे गए थे, लेकिन वहां नंबर ऑफ क्वेश्चन भी तो ज्यादा होते हैं। हो सकता है आप में एक क्वेश्चन आ जाए बेसिक आउटपुट निकालने के लिए किसी भी प्रोग्राम का, बेसिक क्या हो जाए, आउटपुट निकालने के लिए आ जाए, वो भी किसका, सी या सी प्लस प्लस का, इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है, सी या सी प्लस प्लस का प्रोग्रामिंग से आ जाए या एल्गोरिथम बेसिस ही आउटपुट निकालने के आ जाए, तो वहां से एक क्वेश्चन आप समझ सकते हो, उतना नहीं। मैंने बल्क जो बताया आपको वो क्या देना है ध्यान, नेटवर्किंग से, इंटरनेट से और एब्रीविएशन से मिला के सात क्वेश्चन आना है, ये तय है। उसके बाद से आपके एक दो क्वेश्चन आपके यहां से बन जाते हैं। ये पोर्शन कहीं ना कहीं करंट में पूछ लिया जाता है, कहां पे, करंट में। तो ये साइंस टेक का पार्ट हो जाएगा। टेक्नोलॉजी में नया अभी करंट में क्या चल रहा है उसको आपको ध्यान ध्यान देना है, खासकर बैंकिंग और ई कॉमर्स में कौन से एप्लीकेशन आए, किस लिए आए, यू पी आई कब आया था, उसकी शुरुआत कब हुई थी, भीम को बनाने वाला कौन है, तो ये सब टेस्ट सीरीज में ऐसे क्वेश्चन बनाए गए हैं, उसको देखना। और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का मैंने पी डी एफ दिया है आपको, उसको आप पढ़ लेते हो तो ये आपका पूरा का पूरा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, तो यहां से मैं बोलूं तो करंट अफेयर में एक से दो प्रश्न आएंगे और कंप्यूटर में आपसे चांसेस हैं कि आपके एक से दो प्रश्न यहां पर भी आ जाएं। ठीक है, तो अभी आप ये देख लिए हो कि कैसे कैसे क्वेश्चंस बन रहे हैं। एच टी एम एल tag से मैंने बताया कि यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाएगा आपका। ठीक है, तो ऐसे आपके क्वेश्चंस यहाँ से बनना स्टार्ट हो जाते हैं कि जैसे मैंने बताया तीन से चार क्वेश्चन आपके मेमोरी आएगा, सात क्वेश्चन ये है। तो इन्हीं दोनों से मिलाकर internet, networking, abbreviation, memory storage से मिलाकर हमारे कितने हो गए, दस क्वेश्चन यहाँ हो गए। ठीक है, और दस क्वेश्चन आपको और भिड़ना है, तो दस क्वेश्चन के लिए आपको जैसे मैंने बताया कि यहां पर चार क्वेश्चन किससे आएंगे, सॉफ्टवेयर से आ जाएंगे। तो दस क्वेश्चन मेरे पास हो गए थे चार, मतलब अब हम चौदह तक पहुंच गए हैं। अगर हमने सॉफ्टवेयर पे पकड़ बना ली है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पे, मतलब सॉफ्टवेयर में हमें वर्ड आता है, एक्सेल आता है और पावर पॉइंट आता है अच्छे से, उसके शॉर्टकट की, उसके जो बेसिक इंटरफेस होता है उसमें क्या क्या चीज़ें किस टाइप में दिखती हैं, उसके शॉर्टकट की, तो हम इसके चार क्वेश्चन कर लेंगे और हमारे चौदह क्वेश्चन श्योर हैं कि इतने पोर्शन से ही चौदह क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद से ठीक है। उसके बाद से आपको ऑपरेटिंग सिस्टम से, ये मैंने उसी में चार क्वेश्चन में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम में एक दो क्वेश्चन आपका अलग से आएगा, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम का दो चौदह दो सोलह हो गया, सोलह दो अट्ठारह हो गया, अट्ठारह दो बीस हो गया, बीस मैंने पहुंचा दिया आपको। देखो दो दो चार दो छह, तो चौदह और छह कितने हो जाएंगे, टोटल बीस क्वेश्चन पे आप पहुंच गए हो। और ये एकदम आसान होता है, कौन सा, हिस्ट्री और कंप्यूटर वाला। ऑपरेटिंग सिस्टम से भी आपसे बस ये पूछेगा कि इनमें से हो सकता है आसानी पूछे, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। उसमें ढेर सारे ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम होगा, मैक होगा, विंडोज होगा, लिनक्स होगा, यूनिक्स होगा। ये पूछेगा कौन सा single user inter operating system है, कौन सा मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऐसा मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, जितने प्रकार के मैंने ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ाए हैं उसी से रिलेटेड सिंपल से क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ये आपको लोगों को दिक्कत देता है एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट। नंबर सिस्टम में भी मैं जानता हूं मैक्सिमम लोग कन्वर्ज करना जानते होंगे, जो नहीं जानते हैं मेरी वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, इसीलिए मैंने कंप्यूटर का और मानसिक अभिरुचि का अलग से बैच निकाल दिया है। एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट वाला, इसमें भी मैंने जनरल क्वेश्चन जो पिछली बार भी आया था वो भी जनरल आया था कि कैसे इसका इसका आउटपुट क्या होगा, n into n n square होगा, ऐसे ही क्वेश्चन आपको फ्लो चार्ट बनाकर पूछ देगा। तो इससे घबराना नहीं है, दो क्वेश्चन यहां पर बनेगा, तो मैंने आपसे बीस क्वेश्चन बना दिया। बाकी आपके जो चार पांच क्वेश्चन बनेंगे ना, चार पांच क्वेश्चन और जो मिसलेनियस से बनेंगे सब कुछ मिलाकर, इसमें से मैं कह दूं तो तीन क्वेश्चन तो ऐसे होंगे, हो सकता है आपको ये क्या हो, हार्ड लेवल के हो, मॉडरेट टू हार्ड हो, मॉडरेट टू हार्ड हो, ये कुछ भी हो सकता है, प्रोग्रामिंग भी हो सकता है, इसमें कुछ भी हो सकता है, मैं कुछ सर्टेन नहीं कह सकता हूं। इसमें सी सी प्लस पे इसके प्रोग्रामिंग हो सकता है, आसानी हो जाए, तो आप बीस या बाईस प्लस क्वेश्चन कर सकते हो, इतना ध्यान रखना, ठीक है। पच्चीस में मैं बाईस तक कह सकता हूं कि आप बाईस से क्योर कर सकते हो, तीन चार क्वेश्चन आपसे गलती हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं, दो तीन क्वेश्चन आप छोड़ना तो कुछ नहीं है, निगेटिव मार्किंग है ही नहीं, तो छोड़ना नहीं है। तो आपको अगर बीस प्लस आप जा रहे हो अच्छे से एक्यूरेसी के साथ कि मेरा बीस एकदम करेक्ट है, तो आप पांचों क्वेश्चन मार के आओ, आपके उसमें से एक दो सही हो जाएंगे, तो बाईस तेईस आप कर ले जाओगे और अच्छा स्कोर रहेगा। और ये क्या होगा, एक सिलेक्शन का टर्निंग पॉइंट होता है ये कंप्यूटर, जिसके अच्छे हो गए कंप्यूटर, ठीक है, उसके समझ लो बेटर है इसके लिए, ठीक है। उसके बाद से आपका इसी में हिंदी का पार्ट है तो वो रमन सर आपको बताएंगे, मैथ वाले आपको आलोक सर बताएंगे, और रीजनिंग का भी मैं लेकर आऊंगा कि अभी एस आई के ट्रेंड पर रीजनिंग किस हिसाब से चल रहा है, तो आपको क्या क्या पढ़ना है। तो समराइज मैं यही बोल दे रहा हूं लास्ट में जाते जाते कि आपको पढ़ना क्या है। पढ़ना आपको है, देखो जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए। इंटरनेट पढ़ना है और उसमें सबसे ज़्यादा करना है आपको नेटवर्किंग वाले पार्ट पर। नेटवर्किंग में खासकर I P addresses पर, प्रोटोकॉल पे, ठीक है, जितने भी प्रकार के प्रोटोकॉल होते हैं, ओ एस आई मॉडल पे, नेटवर्क डिवाइसेस पर, ये सब चीज़ें आपको कवर करना है नेटवर्क डिवाइसेस पर, ठीक है। इन सब चीज़ों को आप अगर आप पढ़ लेते हो इंटरनेट में, और इनके एब्रीवेशन जो शॉर्ट फॉर्म होते हैं, जहां जहां जो भी यूज होते हैं, वो सब चीज़ें, ठीक है। उसके बाद से मैं बात करूं तो यहां से आपका ये कवर हो गया। मेमोरी में बात करते हैं, मेमोरी आपको पढ़ना है, स्टोरेज डिवाइसेस जिसको बोलते हैं, रैम, रोम, तो बेसिक फंडामेंटल एक तरह से बोला जाए, बेसिक आपका अच्छा होना चाहिए कंप्यूटर का, बेसिक कंप्यूटर ये अच्छा होना चाहिए। आप जिससे भी पढ़ रहे होंगे, अभी तक पढ़े होंगे, उसमें सब कुछ ये मिलता है और ये आपको नोट्स मिल जाएगा, ये मार्केट में भी अवेलेबल है बेसिक कंप्यूटर के, ठीक है। लेकिन एडवांस में चले जाएंगे तो नेटवर्किंग प्रोटोकॉल, पोर्ट्स नंबर उम्बर, ठीक है, कौन से कौन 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 के पोर्ट होते हैं, ये सब आपको नहीं मिलेगा, तो वो सब ये हमारे नोट से आप कवर कर सकते हैं। बाकी ये मेन हो गया। उसके बाद से सॉफ्टवेयर वाले पार्ट में, सॉफ्टवेयर में आप ऑपरेटिंग सिस्टम को देख लो, ठीक है, एक्सेल को देख लो, वर्ड को देख लो और पावर पॉइंट को देख लो, पी पी टी को देख लो, यहां से आपके क्वेश्चंस बन जाएंगे। तो फोकस आपको लास्ट टर्म में इन पे ज्यादा होना है, ठीक है, इन पे ज्यादा होना है। बाकी करंट टेक्नोलॉजी आपको आती है तो दो तीन क्वेश्चन आप वहां से कर ले जाओगे। प्रोग्रामिंग अगर नहीं भी आ रही है लास्ट में, आपको समझ नहीं आ रहा तो उसको छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन आएगा, दो क्वेश्चन आएगा, दो क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आएगा प्रोग्रामिंग से, तो उस पर ज्यादा दिमाग ना लगाओ, ठीक है। लेकिन इनसे बल्क में क्वेश्चन आएगा तो इनको आप अच्छे से तैयार कर लो, ना गिरे हालत में भी आप, जिसको नहीं भी आती होगी तो वो पंद्रह क्वेश्चन करके आएगा, और जिसे थोड़ा सा भी स्ट्रांग होगा वो बाईस क्वेश्चन करके आएगा, बीस प्लस दो। तो ये रही रणनीति, इसी रणनीति के साथ आप तैयारी करिए। मैं यही बोलूंगा, ये तीन टॉपिक आपके मेन हैं जिस पे आपको ज़्यादा फोकस होना है, बहुत अच्छे से फोकस होना है। बाकी रीजनिंग के स्ट्रेटजी के साथ मैं जल्द ही मिलूंगा। उम्मीद करता हूं आप लोग इसी स्ट्रेटजी के साथ चलेंगे और एक अच्छा जो है स्कोर करेंगे। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।